दोस्तों नमस्कार, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज 27 मार्च 2021 को UPPCL TG2 का फ़र्स्ट शिफ्ट का जो एग्ज़ाम हुआ था उसी पेपर का एनालिसिस हम इस वीडियो में करने वाले हैं। यदि आपका पेपर अभी तक नहीं हुआ तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, पूरे पेपर का हम एनालिसिस करेंगे, कुछ क्वेश्चंस पर भी बात करेंगे, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे, पेपर का लेवल कैसा रहता है, इन्हीं सब पर हम चर्चा करेंगे। आप जुड़ जाइए सभी हमारे साथ, करते हैं चर्चा की शुरुआत। साथियों सबसे पहले तो क्लियर कर दूं कि जिस स्टूडेंट से मेरी बात हुई है तो एक ही शब्द में उत्तर आया कि जी पेपर बहुत टफ था, और 20 मार्च को जो पेपर हुआ उसमें भी यही देखने को मिला कि जी पेपर बहुत टफ था। हुआ यूँ है कि पेपर दरअसल वो इस तरह से दे रहे हैं कि आपको दो स्टेटमेंट दे दिए और ये पूछा जा रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है, या दोनों गलत है दोनों सही है। फिर वो क्या करते हैं कि एक स्टेटमेंट दे रहे हैं और ये पूछते हैं कि ये स्टेटमेंट सही है, पूर्णतः सत्य है, असत्य है, अर्ध सत्य है। यानी ज़्यादातर इस लैंग्वेज में ऑप्शन आ रहे हैं, इसलिए पेपर थोड़ा सा हमें कठिन लग रहा है। दूसरी बात दोस्तों, पेपर में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे गए वो पावर सिस्टम से पूछे गए, यानी विद्युत जनरेशन, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन बोल सकते हो, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन से क्वेश्चन पूछे गए। साथियों आप सभी से निवेदन है कि प्लेलिस्ट में जाइए आप अपने इस YouTube channel VK Knowledge Electrical के, आपको विद्युत उत्पादन, प्रसारण और वितरण इनसे संबंधित एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें सभी क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं। इतने क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं कि ज़रूर आपको उनमें से same to same question exam में देखने को मिल सकते हैं, इसलिए प्लेलिस्ट में जाकर के उन सभी वीडियो को आप ज़रूर देखें। पावर सिस्टम में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। जितने भी पेपर आपके बचे हुए हैं उनके लिए आप तैयारी ज़रूर कीजिए। चलिए आज के क्वेश्चन पर दोस्तों बात कर लेते हैं। सवाल पूछा गया कि जब वोल्टेज और करंट दिया हुआ हो तो एडमिटेंस किसके बराबर होगा। फॉर्मूला दिया हुआ था V बटे आई, आई बटे V, V into आई, इस तरह से दिया हुआ था। देखो दोस्तों, इम्पीडेंस से पहले मैं आपको एडमिटेंस से पहले इम्पीडेंस की तरफ लेकर जाऊंगा। Z जो होता है वो इम्पीडेंस होता है और ये होता है धारा के लिए कुल विरोध। इसके लिए फॉर्मूला होता है V बटे आई। ध्यान से समझना साथियों, तो जो Z होता है ना वो व्युत्क्रमानुपाती होता है किसके, एडमिटेंस के। यानी यदि हम बात करें Y और Z की, या फिर हम एडमिटेंस के लिए फॉर्मूला रखें तो एडमिटेंस जो है वो वन अपॉन जेड होता है। अगर इम्पीडेंस के आधार पर हम देखें तो इम्पीडेंस की जगह हमें क्या रखना है, V बटे आई, तो V यहाँ पर और I ऊपर, तो फॉर्मूला बनेगा I बटे V। ठीक है, साधारण सा फॉर्मूला है। वैसे जी स्क्वायर बी स्क्वायर वो नहीं दिया, नहीं तो इसका दूसरा फॉर्मूला वो भी बनता है G square plus B square. इस फॉर्मूले को भी आप लागू कर सकते थे, यानी चालकता का वर्ग प्लस ससेप्टेंस का वर्ग और दोनों का वर्गमूल। हालांकि ये ऑप्शन में नहीं था, आई बटे वी आपको करना था यहाँ पर। आगे देखिए दोस्तों, अब सवाल इसलिए भी पेपर टफ लगता है दोस्तों कि एक ही सवाल में दो दो चीज़ें पूछ रहा है वो। एक डायग्राम दिया हुआ था दोस्तों इस तरह से, जिसमें सीरीज मोटर की फील्ड वाइंडिंग दे दी, यहाँ पर आर्मेचर कनेक्ट किया हुआ दिखाया, और क्या किया कि फील्ड और आर्मेचर दोनों का रेजिस्टेंस दिया। फील्ड का रेजिस्टेंस 0.75 दिया, आर्मेचर का रेजिस्टेंस दोस्तों उस स्टूडेंट को पूरी तरह से याद नहीं रहा, हमने एग्जाम्पल के तौर पे 0.5 रखा है, मतलब आर्मेचर का रेजिस्टेंस भी दिया हुआ था, फील्ड का दिया हुआ था। यहाँ पर टर्मिनल पर 220 वोल्ट दिखाया हुआ था और सवाल पूछा कि अंदर जो इंड्यूस ईएमएफ होता है ना, उसकी गणना कीजिए जब मोटर को एक बार जनरेटर के रूप में चलाया जाए, एक बार मोटर के रूप में चलाया जाए। यानी एक ही सवाल में दोनों का पूछ लिया। कितना बड़ा क्वेश्चन हो गया ये भाई, इतना टफ पेपर आईटीआई वालों को नहीं देना चाहिए था। हालांकि तरीके से अगर आप करो तो क्वेश्चन इजी भी था, लेकिन एग्जाम हॉल में प्रेशर अलग होता है, तो स्टूडेंट जो है वो इतना बड़ा पेपर क्वेश्चन हो जाता है उसके लिए, फिर जल्दी सॉल्व होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। देखो भाई, मोटर में बैक ईएमएफ बोलते हैं और इसके लिए फॉर्मूला होता है V minus I A into R A minus I S C into R S C. मतलब जो वोल्टेज हमने मोटर को बाहर टर्मिनल पे दिया है उसमें से आर्मेचर की ड्रॉप घटा दीजिए, सीरीज फील्ड की ड्रॉप घटा दीजिए, बचा हुआ जो भी होता है बैक ईएमएफ कहलाता है। 200 वोल्ट उत्तर आ जाएगा। और इसी तरह से जनरेटर की यदि मैं बात करूं तो जनरेटर में क्या होता है कि ईएमएफ अंदर इंड्यूस होता है। इसका मतलब हमें बाहर कब मिला, उस इंड्यूस में से आर्मेचर की ड्रॉप घट गई थी, उस इंड्यूस में से सीरीज की ड्रॉप हो गई थी, बचा हुआ बाहर मिला। इसका मतलब हम वापस अंदर की तरफ जाना चाह रहे हैं बाहर से, तो जो बाहर मिलता था टर्मिनल पर उसमें आर्मेचर की जो ड्रॉप हुई वो जोड़िए, सीरीज पर जो ड्रॉप होगी उसको जोड़िए, जो भी था वो अंदर उत्पन्न हुआ था। जब आप कैलकुलेशन करोगे तो ये आंसर आएगा 300 वोल्ट। कैसे आएगा मैं बताता हूँ, ध्यान से समझना। आर्मेचर की जो ड्रॉप है वो I A into R A से जीरो पॉइंट पाँच इंटू चालीस एम्पियर बीस वोल्ट हो गया। सीरीज़ की drop zero point seven five into चालीस करोगे तीस वोल्ट आएगा, तीस और बीस पचास। आर्मेचर और सीरीज दोनों पर पचास वोल्ट ड्रॉप होते हैं। तो फिर क्या हुआ कि एक बार बाहर ढाई सौ मिल गया, पचास ड्रॉप भी हो गया, इसका मतलब अंदर कितना पैदा हुआ था तीन सौ। ये तो हो गया जनरेटर का। एक बार मोटर की बात हम करें, बाहर से हमने दो सौ पचास दिया, पचास वोल्ट ड्रॉप हो गया, इसका मतलब अंदर कितना गया दो सौ। तो ये आपका आंसर दोस्तों वहाँ पर रहेगा। ठीक है, हालांकि पेपर टफ आया है, लेकिन वही है ना कि क्वेश्चन किस तरह का आता है, इसके लिए अपने पास इसका ऑप्शन रहता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। चार प्रतिशत स्लिप दी हुई थी, सप्लाई फ्रिक्वेंसी का मान पचास हर्ट्ज दिया हुआ था, रोटर फ्रिक्वेंसी कैलकुलेट करनी थी, ये पूछा गया। बहुत साधारण सा है ना, सप्लाई फ्रिक्वेंसी इंटू अंशीय स्लिप, तो चार प्रतिशत स्लिप है यानी चार बटे सौ और पचास हर्ट्ज की सप्लाई फ्रिक्वेंसी दी गई थी, तो दो हर्ट्ज रोटर फ्रिक्वेंसी हो गई। ये तो बहुत इजी है, उम्मीद करूंगा सभी ने कर ही दिया होगा। बस दोस्तों उसका ध्यान रखें आप, बस पावर सिस्टम का आया है, पावर सिस्टम हमने कंप्लीट करवाया हुआ है। ज़रूरी नहीं होता कि नए वीडियो डाले जाएं, उन्हीं क्वेश्चन को रिपीट करने से फ़ायदा नहीं है। मैंने मेरी तरफ से बेटर दिया हुआ है, बहुत क्वेश्चन करवाएं, बहुत क्वेश्चन। चलिए दोस्तों आगे सवाल पूछा कि बारह ओम के माला क्रम में तीन प्रतिरोध है तो तुल्य प्रतिरोध कितने होंगे। अब मेरे तो ये सवाल समझ में नहीं आया दोस्तों, क्या पूछा गया इसने, ठीक है। फिर भी माला क्रम जो होता है ना वो सीरीज़ को बोलते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। इंग्लिश की तरफ जब आप देखोगे तो सीरीज़ ही लिखा हुआ था, मतलब बारह बारह ओम के तीन प्रतिरोध सीरीज में जुड़े हुए हैं, टोटल रेजिस्टेंस पूछा था, छत्तीस ओम आ जाएगा, ठीक है। क्या करना है, थर्टी सिक्स ओम। बहुत सिंपल सा है, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और डिस्ट्रीब्यूशन लाइन के अंत में इंसुलेटर पूछा था। देखिए भाई, जहाँ लाइन अंतिम जगह पर होती है या कहीं पर भी मुड़ना होता है ना, वहाँ सेकल इंसुलेटर लगता है। जहाँ पोल की एंडिंग हो चुकी है, लास्ट पोल है ना, तो वहाँ पर फिर हम सेकल इंसुलेटर लगाएंगे। हाँ, पोल को सपोर्ट देने के लिए जो होता है वो स्टे इंसुलेटर होगा, सपोर्ट वायर वाला। पर ये तो लाइन की टर्मिनेशन निकालते हैं, कहीं पर भी मोड़ आ गया जैसे मान लीजिए, तो वहाँ सेकल इंसुलेटर ही होगा। आगे दोस्तों सवाल पूछा कि आठ ओम के चार प्रतिरोध समांतर में जुड़े हुए हैं, कुल प्रतिरोध कितना आएगा, तो दो ओम हो जाएगा, है कि नहीं। आठ आठ ओम के चार है तो अपने पास समांतर में क्या फॉर्मूला होता है टोटल रेजिस्टेंस ज्ञात करने के लिए, आर बटे एन। एक प्रतिरोध का मान आठ है, कुल प्रतिरोध कितने हैं चार, तो फिर टोटल रेजिस्टेंस कितना आएगा, दो ओम। यानी कुल मिलाकर सवाल देखें तो न्यूमेरिकल भी बहुत दिए हैं और उनको पता नहीं कि न्यूमेरिकल सॉल्व करने में एक बच्चे को कितना टाइम लगता है। इस बात को एग्जामिनर को हमेशा दिमाग में रखना चाहिए कि बच्चा एग्जाम हॉल में बैठकर क्वेश्चन को सॉल्व करेगा, अपने घर पे बैठकर नहीं। इसलिए क्वेश्चन सॉल्व करने में वक्त लगता है। पेपर बनाने वाले को ईजी लगती है उसकी कैलकुलेशन, लेकिन जिसको समझना है ना, नया क्वेश्चन जिसके सामने गया है उसको टाइम लगता है। इसलिए आगे दोस्तों सवाल दिया कि जीरो पॉइंट एक सौ एक जो बाइनरी है उसको डेसिमल में कन्वर्ट करना था, यानी भिन्नात्मक बाइनरी को भिन्नात्मक दशमलव में कन्वर्ट करना था। तो दोस्तों इसके लिए क्या होता है कि टेन की पावर, टू की पावर जो अपन लगाते हैं ना, वो माइनस में लगेगी, यानी टू की पावर माइनस वन, टू की पावर माइनस टू और टू की पावर माइनस थ्री। हालांकि इसके लिए मैंने आपको बताया हुआ है कि फिक्स याद ही रख लिया करो, ज़ीरो पॉइंट पचास, ज़ीरो पॉइंट पच्चीस, ज़ीरो पॉइंट एक सौ पच्चीस, ये आपका कैलकुलेशन इसका आता जाएगा। अब इसको तो छोड़ दीजिए दोस्तों, और ज़ीरो पॉइंट पचास में क्या करना है, ज़ीरो पॉइंट एक दो पाँच को जोड़ लीजिए, तो ये आपका आंसर बनेगा ज़ीरो पॉइंट छः सौ पच्चीस। ठीक है, बहुत सिंपल सा दिया था, कुछ नहीं है, साधारण कैलकुलेशन करनी थी, उम्मीद है कर लेंगे। चलिए अगला सवाल, वैक्यूम क्लीनर में मोटर पूछी, ये आसान क्वेश्चन है भाई। यूनिवर्सल मोटर होती है, हम सभी जानते हैं, ए सी डी सी दोनों पर इसको ऑपरेट कर सकते हैं। Vacuum cleaner, mixer grinder, portable drill machine, सिलाई मशीन, इन सब में यूनिवर्सल मोटर ही होती है। आगे दोस्तों सवाल पूछा कि कौन सा उपकरण है जो फ्रीक्वेंसी और पावर को नियत रखकर वोल्टेज को परिवर्तित करता है, तो ट्रांसफार्मर है। हम सभी जानते हैं ट्रांसफार्मर में प्राइमरी और सेकेंडरी की फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट रहती है, प्राइमरी और सेकेंडरी की पावर नियत रहती है, लेकिन वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन करता है और करंट जो है वो अपने आप बदल जाती है। कैसे? अगर वोल्टेज स्टेप अप करता है तो करंट स्टेप डाउन हो जाती है, वोल्टेज स्टेप डाउन करता है तो करंट स्टेप अप हो जाता है, यानी ट्रांसफार्मर इसका ऑप्शन आएगा। अगला सवाल, एसी से डीसी परिवर्तन की कौन सी विधि है? ऑप्शन दिए हुए थे एमजी सेट, रोटरी कन्वर्टर और डायोड या रेक्टिफायर। तो ये सभी करते हैं, इन सबको अपन एसी से डीसी परिवर्तन के लिए यूज करते हैं, उपरोक्त सभी आ जाएगा। आगे दोस्तों सवाल पूछा कि सबसे कम देखभाल वाली मोटर कौन सी है। अब डिपेंड करेगा भाई ऑप्शन पर। यदि ऑप्शन थे डीसी मोटर, सिंक्रोनस मोटर और इंडक्शन मोटर, तब तो जाएंगे इंडक्शन मोटर ऑप्शन की तरफ, ध्यान से समझना। यदि ऑप्शन दिए हुए थे slip ring induction, squirrel cage induction, तो फिर स्क्विरल केज इंडक्शन मोटर की तरफ जाएंगे, क्योंकि ना तो इसमें कोई कम्यूटेटर है, ना ही इसमें कोई कार्बन ब्रश है, ना ही कोई स्लिप रिंग है, इसलिए सबसे कम मेंटेनेंस की आवश्यकता इसी मोटर को होती है। आगे दोस्तों सवाल पूछा सबसे सस्ता विद्युत उत्पादन कहाँ होता है, तो ये होता है पन विद्युत उत्पादन, यानी हाइडल बोलते हैं जिसको अपन, जहाँ पानी से लाइट बनाई जाती हो, जल विद्युत उत्पादन सबसे सस्ता पड़ता है। और उसके बाद में दोस्तों विद्युत उत्पादन प्रसारण निगम से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे, तो इसके बारे में मैं चर्चा पहले कर चुका हूँ, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहाँ सभी क्वेश्चन मिलेंगे, आप ज़रूर वहाँ जा कर के उनको देखें।